Hello learners, welcome to our channel Legal Advice by RK Singhal. आप सभी लोगों का Legal Advice by RK Singhal channel में बहुत बहुत स्वागत है। मैं राजीव कुमार सिंघल। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि UGCNET के लिए, JRF के लिए, PCSJ judicial services के लिए, लॉ कॉम्पिटिशन्स के लिए हम लोग प्रिपरेशन कराते हैं और जो लर्नर्स हमारे जो हैं सक्सेस हो जाते हैं, लीजेंड्स हो जाते हैं, they have got success in the exam, उनके इंटरव्यूज हम लोग आप लोगों के साथ शेयर करते हैं ताकि उनके एक्सपीरियंस से आप लोग भी अपनी तैयारी और उसके तरीके को समझ सकें। तो आज हमारे साथ तुषार पाल जी हैं। मेरे तरफ से बहुत बहुत congratulations to mister Tushar Pal for qualifying level assistant professorship exam at a early age, है ना।
Thank you sir.
और उन्होंने जो है अभी जो रिजल्ट जून 2023 का पेपर आया है, जिसका रिजल्ट ये मान के चलिए 26 जुलाई में आया है, तो उसको क्वालिफाई किया है। तो आज मेरे साथ तुषार पाल जी हैं, तो तुषार पाल जी अपने बारे में बताएंगे। तुषार पाल जी, सबसे पहले आप अपने बारे में थोड़ा सा बताइए, आप कहाँ से हैं, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है और किस तरह से आपने ये जर्नी स्टार्ट की, इसके बारे में हमारे लर्नर्स को कुछ बताएं।
जी नमस्कार सर। सबसे पहले तो I would like to thank you, क्योंकि आपकी गाइडेंस की वजह से ही आज मेरा पेपर शायद निकल पाया है। क्योंकि जिस तरीके से मैंने आपकी जब क्लासेस ली थी तो उसमें जो आपने क्रिस्प नोट्स बनाए हैं, इतना law as we know it is a very dynamic and a vast subject, और उतने बड़े सब्जेक्ट को उन 10 यूनिट्स जो हमारी मेजरली होती है उनको आपने एक छोटे और क्रिस्प तरीके से हमें पढ़ाया, उसको इजी तरीके ट्रिक्स बताई कि कैसे चीज़ों को याद रख सकते हैं, कैसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो it help me a lot, और उसके वजह से मैं शायद आज नेट का एग्जाम क्वालिफाई कर पाया हूँ। तो introducing myself sir, my name is Tushar Pal, I am from Pithoragarh, Uttarakhand. I have done my graduation BLLB from Indraprastha University, New Delhi, and I have done my master's in the year 2022 from University of Petroleum and Energy Studies, Dehradun. तो सर नेट में बेसिकली मुझे थोड़ा रिसर्च में एज वेल एज टीचिंग में हमेशा से एक इंटरेस्ट रहा था, that is why I went for NET. So that's my story sir.
तो आपने अपनी इस तैयारी के बारे में कहाँ से जर्नी स्टार्ट की, हमारी क्लासेस के बारे में आपको कहाँ से पता चला, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
Ji sir. Sir actually starting में तो उतना मुझे आइडिया नहीं था, प्लस लॉ में नेट की कोचिंग मिलना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि काफ़ी कम एजुकेटर्स हैं। तो I googled few things and then YouTube में जब मैंने सर्च किया था तो मुझे Law Competition Classes करके जो आपका लीगल एडवाइज़र वाला चैनल है, तो उसका मुझे कुछ वीडियोस दिखे थे। उसमें मैंने कुछ पहले फ्री क्लासेस देखी थी जो डेमो क्लासेस थी, तो उसमें मुझे आपके पढ़ाने का तरीका क्योंकि अच्छा लगा, then I contacted you and then I joined your batches.
Tushar Pal ji, ये बताइए कि जैसे आपने कहा कि आपको पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा, तो इस पढ़ाने के तरीके में क्या चीज आपको बहुत ज्यादा अच्छी लगी, इसके बारे में थोड़ा लर्नर्स को बताइए।
जी सर। सर सबसे पहली बात तो जैसा मैंने पहले कहा कि लॉ हमें पता है क्योंकि हमने सेम चीज़ हमने अपनी ग्रेजुएशन में पढ़ी है या मास्टर्स में पढ़ी है, बट जो हम ग्रेजुएशन और मास्टर्स में पढ़ते हैं that is really vast, और लॉ जो है वो उससे भी और ज़्यादा वास्ट है। एंड नेट में हमें ये समझ नहीं आता कि कब कहाँ से किस क्वेश्चन को उठा के आपसे पूछ लिया जाएगा। तो सिंस आपका पर्सनल एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा था तो you knew कि ये चीज़ें पूछी जाती हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ये नहीं है। तो मैं तो सर आपको क्योंकि फॉलो किया तो जो चीज़ आपने इंपॉर्टेंट बोली थी I focused on those things. मैंने हाँ जो नहीं भी बोला था वो भी मैंने पढ़ा, बट हाँ जो मेन फोकस था उस चीज़ पे था जो आपने पढ़ाया। ऑल्सो सर जो मैंने बोला क्रिस्प नोट्स, इजी लैंग्वेज में जब आप कोई भी क्रिस्प नोट्स देते हो तो वो चीज़ दिमाग में स्टिक कर जाती है। अगर एग्जाम में भी जब while I was giving my mock exams as well, तो वो सबकॉन्शियस से एक आंसर आ जाता था। या जैसे आप सर निमोनिक्स बताते हो, जैसे एक फॉर एग्जांपल नेचुरल स्कूल जब आप पढ़ा रहे थे Jurisprudence में, तो उसमें आपने नेचुरल कूलर के सामने पलटे और इस टाइप से निमोनिक्स बनाए थे। तो जिसमें जैसे नेचुरल स्कूल है तो प्लूटो एंड एरिस्टोटल और ये सारी चीज़ें उसमें एक साथ पूरा नेचुरल स्कूल समराइज हो गया। तो even if you simply learn those mnemonics तो आगे जाके आपको ऑब्वियसली एक एज मिल जाता है उस टाइम पे याद करने के लिए, क्योंकि वहाँ पे एक टाइम गेम होता है सर। तो इस निमोनिक्स के साथ वो भी चीज़ें ईजी होती हैं। तो काफ़ी सारी एक्स्ट्रा, इसके अलावा आपकी जो पीडीएफ्स होते थे सर वो भी काफ़ी हेल्पफुल है।
तो कहने का मतलब ये है कि तुषार पाल जी ने क्लासेस को ज्वाइन किया और उनको जो है, जैसे उन्होंने बताया, क्रिस्पी मटेरियल वहां पे मिला और साथ में उन्होंने कहा कि जो ट्रिकी लाइंस है ना, जिसको उन्होंने कहा कि मिनोमिक्स के थ्रू जो एक लर्निंग दी गई साइकोलॉजिकल, उसने उसने काफी हेल्प किया। उन्होंने कहा जब मैंने मॉक टेस्ट दिए तो एक हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है उससे आंसर आ जाता था कि भाई इसका आंसर ये लगेगा, है ना। तो ये चीजें उन्हें काफी अच्छी लगी। तो थोड़ा तुषार पाल जी ये भी बताएं कि मतलब कितना समय आपको इस प्रिपरेशन में लगा, मतलब इन टर्म्स ऑफ मंथ्स कि कितना समय आपको लगा। दूसरा ये बताएं कि कितने आवर्स की आपने डेली स्टडी की। लर्नर्स ये जरूर जानना चाहते हैं कि भाई हमें कितना और पढ़ना चाहिए, कितने समय के लिए हमें प्रिपरेशन करनी चाहिए, तो इसके बारे में अपना थोड़ा सा रियल एक्सपीरियंस बताएं।
Yes sir. Sir आपका बैच मैंने ज्वाइन किया था जून से और तैयारी मैंने खुद से शुरू की थी मई से, जब मैं थोड़ा रिसर्च कर रहा था कब से कहाँ करना है। तो मई 2022 से मैंने तैयारी शुरू की और जून में मैंने आपका बैच ज्वाइन कर लिया था। तो once I joined your batch तो उसमें मैं सर आपकी रिकॉर्डेड क्लासेस देखता था, लाइव क्लासेस का मेरा टाइमिंग नहीं बन पाता था। तो उसमें क्योंकि वो रिकॉर्डेड क्लासेस थी उसमें एक एज मुझे ये मिलता था कि मैं एक साथ 2-3 क्लासेस एक दिन में करने की कोशिश करता था। तो उस टाइम पे मैं क्योंकि और कुछ काम नहीं कर रहा था तो क्लास में क्लासेस करने में और उससे नोट्स बनाने में मैंने वो स्टार्टिंग का टाइम स्पेंड किया है। एंड ऑलमोस्ट दिसंबर मुझे पूरा करने में उस चीज़ को लगा है, paper 1 as well as paper 2। तो जब दिसंबर में मेरे एक बार नोट्स बन गए थे then I
तो ये बताइए कि दिसंबर तक जो आपने टाइम डिवोट किया है उसमें कितने आवर्स आपने डेली अपनी स्टडी की है, इसके बारे में।
सर डेली का जो अगर मैं नोट्स बना रहा हूँ तो 5 to 6 hours वो नोट्स बनाने में ही लगता था, क्योंकि मैं आपकी क्लास के साथ साथ बुक्स भी रेफर कर रहा हूँ साथ में, एंड जो आपने पढ़ाया है फिर आपकी अगली क्लास लेने से पहले क्योंकि वो रिवाइज करके आना है, that is one of the key factors. तो मैं उनको उसको रिवाइज करने में भी तो ऑलमोस्ट 5 to 7 hours तो मान के चलिए कि डेली बेसिस पे आपको देना है।
तो 5 to 7 hours आपने डेली स्टडी किया जून 2022 से जो आपने अपनी स्टार्टिंग की, और उसके बाद में आपने डायरेक्ट फर्स्ट अटेम्प्ट यही वाला दिया जून वाला, इससे पहले भी कोई अटेम्प्ट आपने दिया है, उसके बारे में बताएं थोड़ा लर्नर्स को।
And sir ji sir, तो लास्ट अटेम्प्ट मैंने दिया था जो अभी मार्च में एग्जाम हुआ था, in that I scored 188। तो उसकी कट ऑफ थोड़ी हाई थी तो वो क्वालिफाई नहीं हो पाया था। बट हाँ, जब जैसे सर मैंने दिसंबर में जब क्लासेस आपसे कंप्लीट कर दी थी, उसके बाद आपकी जो लाइव क्लासेस चलती थी मैं वो अटेंड करता था, जिससे मेरा एक revision class to class basis पे होता था, ऑडियो विजुअल बेसिस पे, और जो मैंने नोट्स बनाए थे मैं उनको डेली रिवाइज करता था। तो I would like to say to all the learners जो जितने भी अभी अभी भी तैयारी कर रहे हैं, आपको रिवीजन पे और मॉक टेस्ट पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है। उसके अलावा आप रेगुलर क्लासेस अटेंड करते रहोगे तो ऐसा मत सोचना कि आपने एक बार एक सेशन कर दिया तो फिर से उस चीज़ को नहीं सुनना है। You have to repeat that, क्योंकि ऑडियो विजुअल से जो आप सुनते हैं समझते हैं वो चीज़ दिमाग में ज़्यादा बेहतर तरीके से बैठ पाती है।
तो कहने का मतलब ये है कि तुषार पाल जी ने जून 2022 से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट की, 5 to 7 hours daily अपनी स्टडीज में दिए, और उसके बाद उन्होंने कहा कि रिवीजन अपने आप में एक की है, ये नहीं कि आपने एक बार कोई क्लास कर ली तो कंप्लीट हो जाती है, बार बार आपको उसका रिवीजन भी करना पड़ता है। और जैसे कि उन्होंने कहा कि भाई उन्होंने एक अटेम्प्ट मार्च वाला भी दिया, उसमें वो क्वालिफाई नहीं हो पाई, डज not mean कि भाई आप क्वालिफाई नहीं हो पाएंगे। उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, फिर अपना कंटिन्यूसली स्टडी की, तैयारी की, और आपका रिजल्ट ये रहा कि जून 2023 में उन्होंने एक साल की तैयारी करने के बाद उनको जो है सफलता मिली। तो मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन बहुत बहुत तुषार पाल जी को एक बार फिर दोबारा से को क्वालिफाई करने के लिए।
Thank you sir.
एंड तुषार पाल जी, कितने मार्क्स आपके इस एग्जाम में आए इसके बारे में एक को थोड़ा बताएं, और आपके आगे क्या टारगेट्स है इसके बारे में थोड़ा
Sir I scored 186 marks out of 300, जिसमें पिछले साल पिछला जो मेरा अटेम्प्ट था उसमें मैं जो पेपर 2 हमारा लॉ का होता है उसमें I scored less, तो इस बार मेरा फोकस पेपर 2 पे ज़्यादा था, ज़्यादा टाइम मैंने पेपर 2 को दिया, and this time I have scored good in paper 2 and therefore इस बार मैं क्वालिफाई कर पाया हूँ। बाकी सर आगे मेरा एम अभी तो किसी कॉलेज को ज्वाइन करने का ही रहेगा, एंड मैं अपना रिसर्च वर्क साथ साथ करता रहूँगा। Since I like that field and I like this kind of work, teaching and research, तो
बताएं। You are satisfied with your career, जो आपका एस्टेब्लिश हुआ है करियर उससे आप सेटिस्फाइड तो कहने का मतलब यह है कि Tushar Pal ji ने बताया कि भाई 2/3 पेपर चूंकि लॉ पेपर से आता है, 2/3 जो पार्ट है पेपर का वो आपके अपने सब्जेक्ट से आता है, तो उसके ऊपर उन्होंने पूरी तरह से फोकस किया।
अब आगे sir इसी में थोड़ा फ्यूचर बनेगा। Yes sir, आप absolutely.
उसमें जब उन्हें थोड़ा हायर स्कोर मिला तो उन्हें सफलता मिली, और उसके बाद वो दोबारा से अपना रिसर्च वर्क की तरफ फोकस करना चाह रहे हैं, साथ में अपने टीचिंग में करियर बनाना चाह रहे हैं। तो इसके लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन, और मैं चाहूंगा कि आप जीवन में काफी ऊंचाइयों तक जाएं और आप जो चीज चाहते हैं वो भी आप, तो इसके लिए once again congratulation side Tushar ji, है ना।
Thank you sir. Ji, thank you sir.
चलिए ठीक, thanks for giving this time
Yes sir. Sure sir.
and.
Thank you sir.